हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने यूट्यूब चैनल PKCLASSES92 में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की जो हमारी वीडियो है वह है रीजनिंग के टेस्ट नंबर 9 की answerkey है। इसके पहले हमने टेस्ट नंबर 8 तक कंप्लीट कर लिया है और जीएस में भी हमने 6 टेस्ट पेपर लगा लिए हैं। तो आप लोग टेलीग्राम चैनल पर जाएं, वहां पर सारी पीडीएफ अवेलेबल हैं, डाउनलोड करें और टेस्ट पेपर दें। उसके बाद answerkey उनकी अपलोड है, सभी टेस्ट पेपर के answerkey आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगी। और किसी प्रकार की समस्या होती है अगर आप टेस्ट पेपर दे रहे हैं तो आप उस टेस्ट पेपर की स्क्रीनशॉट लें, उसे मुझे व्हाट्सअप करें, मैं आपकी जो भी प्रॉब्लम होगी वो मैं सॉर्ट आउट कर दूंगा। और किसी प्रकार की हेल्प चाहिए तो आप उसको भी व्हाट्सएप पे आप शेयर कर सकते हैं, या हमारे जो है इंस्टाग्राम है, फेसबुक है, कहीं पर भी आप फॉलो करके अपना मैसेज हमें दे सकते हैं। तो आइए फिलहाल आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर हमारा आज का जो सेशन है उसका पहला नंबर क्वेश्चन है कि ए जो है वो सी के पश्चिम में है, बी ए के उत्तर पूर्व में उतनी ही दूरी पर है जितना कि ए और सी हैं। ठीक है, तो बी सी के संदर्भ में किस दिशा में है? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, ये हमारा जो क्वेश्चन है ये डायरेक्शन का क्वेश्चन है। ठीक है, तो डायरेक्शन जो होता है वो यहाँ पर ये डायरेक्शन, जैसे ये नॉर्थ है, नॉर्थ का मतलब होता है उत्तर दिशा, और ये ईस्ट है, ईस्ट का मतलब होता है पूर्व दिशा, ये साउथ है, साउथ का मतलब होता है दक्षिण दिशा, और ये वेस्ट है, वेस्ट का मतलब पश्चिम दिशा। और इनकी चार दिशाएं और होती हैं जिनको हम बोलते हैं सब डायरेक्शन, जिसको हम बोलते हैं नॉर्थ ईस्ट, इसको बोलते हैं साउथ ईस्ट, इसको बोलते हैं साउथ वेस्ट, और इसको बोलते हैं नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट। ठीक है, नॉर्थ वेस्ट का मतलब उत्तर पश्चिम, नॉर्थ ईस्ट का मतलब उत्तर पूर्व, साउथ ईस्ट मतलब दक्षिण पूर्व, साउथ वेस्ट का मतलब दक्षिण पश्चिम। ठीक है, तो ये आठ दिशाएं होती हैं। ठीक है, तो यहाँ पर बोला गया है कि ए जो है वो सी के पश्चिम दिशा में है। ए कहाँ पर है? वो सी के पश्चिम दिशा में, यानी कि सी हो जाएगा, और सी के पश्चिम दिशा में कौन है? ए है। फिर कह रहा है बी ए के उत्तर पूरब में उतनी ही दूरी पर है जितना कि ए और सी है। तो मान लीजिए ए और सी के बीच में डिस्टेंस नहीं दिया है तो एक किलोमीटर मान लेते हैं, आप कुछ भी मान लीजिए, एक किलोमीटर, दो किलोमीटर, पाँच किलोमीटर, तो वही डिस्टेंस जो है एक किलोमीटर की डिस्टेंस ए और बी के बीच में भी होनी चाहिए, यानी कि बी यहाँ आ जाएगा। ठीक है, तो एक किलोमीटर की डिस्टेंस हो जाएगी। और बोला भी गया है कि जो बी है वो ए के उत्तर पूर्व में मतलब नॉर्थ ईस्ट में है। ए से जो है नॉर्थ ईस्ट में कौन है? बी है, और एक किलोमीटर डिस्टेंस, क्योंकि डिस्टेंस बराबर होगी। तो आगे बोला जा रहा है कि जो बी है वो सी के संदर्भ में किस दिशा में, यानी कि सी के रिस्पेक्ट में बी किस दिशा में है। तो सी के रिस्पेक्ट में ये हो जाएगा बी। ठीक है, सी के रिस्पेक्ट में बी यहाँ पर है, इसका मतलब आंसर जो हो जाएगा हो जाएगा नॉर्थ डायरेक्शन, यानी कि बी नंबर इसका आंसर हो जाएगा नॉर्थ हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड नंबर है, ए और बी की आयु का योग उनचास वर्ष है, यानी कि ए प्लस बी बराबर यहाँ पर दिया है फोर्टी नाइन ईयर। ठीक है, यानी कि the sum of age of A and B is forty nine year. The difference between the age of B and twice the age of A is eight. ठीक है, what is is the age of A in year. तो बी की आयु जो है ए की आयु के दोगुने का अंतर आठ है, यानी कि टू ए माइनस बी बराबर यहाँ पर कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा। तो ए प्लस बी यानी कि दोनों की आयु का जो योग है वो कितना है, ए और बी का, वो है फोर्टी नाइन ईयर। तो इक्वेशन हमारे दो बन गए, पहला इक्वेशन और दूसरा इक्वेशन, यानी कि समीकरण नंबर पहला, समीकरण नंबर दूसरा। तो plus B plus minus B cut जाएगा इन दोनों को जब हम जोड़ेंगे तो।
तो यहाँ पर टू ए और ए है तो यहाँ पर आ जाएगा थ्री ए और थ्री ए बराबर यहाँ हो जाएगा फिफ्टी सेवन, कितना हो जाएगा फिफ्टी सेवन। तो ए बराबर जो वैल्यू आएगी वो आ जाएगी fifty seven divide by three, तो आंसर आ जाएगा हमारा उन्नीस, यानी कि जो ए की वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी उन्नीस साल, यानी कि उन्नीस वर्ष हो जाएगा, सी नंबर आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर हमारा तीसरा है कि नितिन तारा के ससुर हैं। नितिन क्या है? नितिन जो है वो तारा के ससुर हैं, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा तारा, ठीक है। तो तारा चूंकि फीमेल है तो आगे बोला जा रहा है कि तारा जो है राज की पत्नी है। तारा किसकी पत्नी है? वो राज की पत्नी है, तो यहाँ राज हो जाएंगे। तो राज और तारा जो है क्या है? हस्बैंड वाइफ है, तो यहाँ पर प्लस हो जाएगा। अब चूंकि हस्बैंड वाइफ है और नितिन जो है वो ता, नितिन जो है वो तारा के क्या है? फादर इन लॉ है, यानी कि ससुर हैं, ठीक है। तो इसका मतलब ये राज क्या है? नितिन के बेटे लगेंगे, बेटे लगेंगे तभी इनके बेटे की ये पत्नी है, तभी तो ये ससुर लगेंगे। तो आगे बोला जा रहा है कि तो राज का जो भाई है, राज के कोई भाई हैं, तो राज का कोई भाई है मान लेते हैं कोई भी हो, तो राज का भाई नितिन से किस प्रकार संबंधित है? चूंकि राज जो है नितिन के बेटे हैं और राज का कोई भाई होगा तो वो क्या लगेगा? नितिन का बेटा ही लगेगा, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा हमारा ए नंबर, इसका आंसर हो जाएगा सन हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हमारा अगला है तीस, चौथा नंबर कि सेवन फाइव सिक्स यहाँ पर लिखा गया और मल्टीप्लाई का साइन लगा हुआ है। तो यहाँ पर लिखा गया है फाइव सेवन सिक्स, यानी देखिए फाइव सेवन सिक्स। तो यहाँ पर देखिए जो सेकंड नंबर पर नंबर है पाँच, वो आ गया पहले नंबर पर, यानी कि पहले पाँच है तो पाँच लिख दिया। उसका सात लिखा गया, सात यानी जो पहले नंबर पर है वो बीच में आ गया और लास्ट वाला नंबर एज इट इज लिखा गया है, ठीक है। तो सात देखिए बीच में आ गया जो फर्स्ट नंबर पर है, और लास्ट में छः है तो छः आ गया। आगे भी देखिए यहाँ पर टू है जो बीच में है वो बीच में आ गया, पहले लिख दिया गया, ठीक है, दो, और चार जो है वो बीच में आ गया, और पाँच लास्ट में है तो लास्ट में पाँच लिखा गया है। तो आगे भी हम वही कर देंगे, यानी कि बीच में दो है तो दो आ जाएगा, पहले नंबर पर आठ है तो आठ आ जाएगा, यानी कि टू एट हो जाएगा, ठीक है। और लास्ट में फाइव है तो लास्ट में फाइव लगा देंगे, तो टू एट फाइव इसका आंसर हो जाएगा, यानी कि बी नंबर इसका आंसर हो जाएगा टू एट फाइव। नंबर का आपस में इंटरचेंज हुआ है और इसमें कोई भी इक्वेशन और नहीं बनेगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर हमारा अगला है फोर्थ फिफ्थ नंबर, शब्द R E F O R M A T I O N के अक्षरों से मिलकर निम्न में से कौन सा शब्द नहीं बनाया जा सकता। यहाँ पर लिखा गया नहीं बनाया जा सकता। तो दोस्तों ये वर्ड फॉर्मेशन का टाइप का क्वेश्चन है, उस चैप्टर का नाम है इसका वर्ड फॉर्मेशन। मैंने इस पर वीडियो भी बनाई है, जिन बच्चों ने नहीं देखी है वो चाहें प्लेलिस्ट में रीजनिंग के, वहाँ पर आपको सारी वीडियो अवेलेबल होंगे। तो यहाँ बोला है बनाया नहीं जा सकता है ना, तो इसका आंसर दोस्तों होगा सी नंबर, ये नहीं बनाया जा सकता है क्योंकि इसमें देखिए सी वर्ड लिखा गया है, यूज़ किया गया है सी, जो कि इस पूरे शब्द में कहीं पर भी सी नहीं लिखा गया है, तो इसलिए ये नहीं बनाया जा सकता, ठीक है। इन शब्दों के इस्तेमाल से ही तो बनाना है, तो इसमें सी दिया ही नहीं है तो, और इसमें इन्होंने सी लिख रखा है, तो इसका मतलब यही नहीं बन सकता, बाकी सारे बन जाएंगे, तो इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर हमारा अगला है सिक्स नंबर कि दिए गए विकल्पों में से लुप्त पद ज्ञात करिए, यानी कि हमें ये क्वेश्चन नंबर जो यहाँ क्वेश्चन मार्क है ये बताना क्या आएगा। तो सबसे पहले स्टेप में यहाँ पर क्या किया गया देखिए, सबसे पहले आठ है ना, तो आठ को हमने क्या किया है, चार से भाग दे दिया। किससे भाग दिया, चार से। तो जब चार से भाग देंगे तो बनेगा दो, ठीक है। इसके बाद जो दूसरी संख्या चार है, दूसरी संख्या क्या है चार, तो इसको हमने चार से गुणा कर दिया, यानी कि पहले चार से भाग दिया और फिर दूसरी संख्या जो चार है इसको हमने चार से गुणा कर दिया, तो इसका गुणा करेंगे सोलह आ जाएगा। तो सोलह और दो इन दोनों को जोड़ देंगे, यानी कि सोलह और प्लस दो करेंगे तो कितना हो जाएगा, अट्ठारह हो जाएगा। फिर दूसरे स्टेप में वही काम करना है सेम एज it is, यानी कि चौबीस है, चौबीस को चार से भाग दे देंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, ठीक है। दूसरी संख्या क्या है, दो है, तो दो को हमें गुणा कर देना है किससे, चार से, तो चार दूनी कितना हो जाएगा, आठ, तो आठ और छः यहाँ पर जोड़ दीजिए तो आठ और छः कितना हो जाएगा, चौदह हो जाएगा, यानी कि फोर्टीन हो जाएगा, ठीक है। अगले स्टेप में भी वही कर देना, अगली का अप्लाई कर देना हमें, तो चार को चार से भाग देंगे तो यहाँ बनेगा एक, और बीच में संख्या पाँच है तो पाँच को हमें चार से गुणा कर देना, क्या करना है, पाँच को चार से गुणा कर देना है तो आ जाएगा बीस, तो बीस और प्लस एक कर देंगे तो कितना हो जाएगा टोटल इक्कीस आ जाएगा। इसका आंसर जो हो जाएगा वो बी नंबर हो जाएगा, इक्कीस आ जाएगा, ट्वेंटी वन आ जाएगा, ठीक है। क्लियर हो गया, यानी कि हमें पहली संख्या को चार से भाग देना है और जो बीच की संख्या दूसरी संख्या दिख रही है उसको हमें क्या करना है, चार से मल्टीप्लाई कर देना है और दोनों की वैल्यू को जोड़ देना है, तो हमारा आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला है हमारा सेवन नंबर, थ्री टू सिक्स और यहाँ थर्टी सिक्स है, तो तीन का गुणा करेंगे दो में छः हो जाएगा और फिर छः का गुणा छः में करेंगे तो बराबर छत्तीस आ जाएगा। फिर चार का गुणा पाँच में करेंगे तो चार पच्चीस बीस और बीस का गुणा फिर सात में करेंगे तो आ जाएगा एक सौ चालीस। तो नौ का गुणा करेंगे दो में तो अट्ठारह बनेगा, तो अट्ठारह का गुणा फिर ऐसे कौन सा ऐसा नंबर होगा जो यहाँ मल्टीप्लाई करें अठारह हो जाएगा, तो एक आ जाएगा। तो नौ दूना अट्ठारह, अठारह का मल्टीप्लाई एक में करेंगे तो फिर से अठारह आ जाएगा। इसका मतलब यहाँ पर आंसर जो हो जाएगा वो बी नंबर आंसर हो जाएगा, एक आएगा, ठीक है। क्वेश्चन हमारा अगला है एट नंबर, दिए गए विकल्पों में से लुप्त शब्द ज्ञात करें, यानी कि यहाँ पर लुप्त पद हमें ज्ञात करना है जो यहाँ क्वेश्चन मार्क दिया गया है। तो पहले नंबर पर देखिए कैसे स्टेप में आया है, जो बाहर के जो चारों नंबर दिख रहे हैं छोटे छोटे बॉक्स में, इन सब का स्क्वायर करके जोड़ दिया गया है। यानी कि पहले मैंने सात का स्क्वायर किया, फिर तीन का स्क्वायर किया, फिर चार का स्क्वायर किया, फिर आठ का स्क्वायर किया और बराबर यहाँ पर कितना आ जाएगा एक सौ अड़तीस आ जाएगा। कितना आ जाएगा एक सौ अड़तीस आ जाएगा हमारा। दूसरे स्टेप में भी वही किया है, सात का स्क्वायर प्लस पाँच का स्क्वायर प्लस नौ का स्क्वायर और प्लस एक का स्क्वायर, तो बराबर कितना आ जाएगा एक सौ छप्पन आएगा। जब सबको जोड़ेंगे तो एक सौ छप्पन बनेगा। तीसरे स्टेप में भी हम यही अप्लाई कर देंगे, यानी कि पहले बारह का स्क्वायर प्लस छः का स्क्वायर प्लस सत्रह का स्क्वायर और प्लस यहाँ पर चार का स्क्वायर, जब सबको जोड़ेंगे तो चार सौ पचासी आंसर आ जाएगा। कितना आ जाएगा चार सौ पचासी आएगा हमारा सी नंबर इसका आंसर हो जाएगा। कितना हो जाएगा सी नंबर इसका आंसर हो जाएगा चार सौ पचासी। क्लियर हो गया। क्वेश्चन नंबर हमारा अगला है नेक्स्ट नंबर, कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है। सबसे पहले लिखा गया है D E S I R A, ठीक है। इसका ध्यान पर इसको कोडिंग जो की गई है वो की गई है ई जी वी, एम, डब्ल्यू और के। तो डी जो होता है वो चार नंबर पर होता है। इन अल्फ़ाबेट के सभी के नंबर ऊपर क्या करना है, लेटर नंबर लिख देना, जैसे चार, पाँच, उन्नीस, नौ, अट्ठारह और पाँच। ये लेटर की प्लेस वैल्यू है, यानी कि जो कितने नंबर पर कौन सा लेटर है वो हमने लिख लिया। तो नीचे लिख लीजिए, अगर दिक्कत है तो आप लिख लेते हैं ऐसे, पाँच यहाँ पर जाएगा सात, यहाँ पर बाईस, यहाँ पर तेरह और यहाँ पर तेईस, यहाँ पर ग्यारह। तो चार में एक जोड़ा पाँच हो गया, प्लस वन हो गया। पाँच में दो जोड़ा हमने कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। फिर हमने उन्नीस में कितना जोड़ दिया, तीन जोड़ा तो बाईस हो जाएगा। और यहाँ पर हमने क्या जोड़ा, चार जोड़ दिया तो तेरह हो जाएगा। अट्ठारह में फिर हमने पाँच जोड़ा तो तेईस हो गया। अब पाँच में हमने छः जोड़ दिया तो ग्यारह हो जाएगा, छः पाँच ग्यारह है ना। तो यानी कि पहले plus one, plus two, plus three, plus four, plus five, plus six का कॉन्सेप्ट चल रहा है। तो आगे हमें अप्लाई कर देना है, R E C E double S है ना। अठारह यहाँ पर हो जाएगा पाँच, तीन, फिर से पाँच, उन्नीस और यहाँ पर भी उन्नीस। तो पहले एक जोड़ना है, फिर हमें दो जोड़ना है, फिर हमें तीन जोड़ना है, फिर हमें चार जोड़ना है, फिर हमें पाँच जोड़ना है और फिर हमें छः जोड़ना है। तो अट्ठारह में एक जोड़ेंगे उन्नीस, उन्नीस पर कौन सा लेटर आता है, एस आता है। पाँच में दो जोड़ेंगे सात, सात पे कौन सा लेटर आएगा, जी आ जाएगा। तीन में तीन जोड़ेंगे छः और छः पे कौन सा लेटर होता है, एफ होता है। पाँच में चार जोड़ेंगे तो नौ हो जाएगा, नौ पे क्या होता है, आई। उन्नीस में पाँच जोड़ेंगे तो चौबीस, चौबीस पे क्या आएगा, एक्स आ जाएगा। फिर उन्नीस में जब हम छः जोड़ेंगे तो यहाँ हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस पे वाई आ जाएगा। तो यानी कि हमारा लेटर आ जाएगा S G F I X Y, यानी कि हमारा आंसर जो हो जाएगा वो सी नंबर इसका आंसर हो जाएगा हमारा। क्लियर हो गया, सी नंबर इसके आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा अगला नंबर टेन नंबर क्वेश्चन है, अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार निम्नलिखित शब्दों को व्यवस्थित कीजिए। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, डिक्शनरी ऑर्डर में अरेंज करना है, अंग्रेजी वर्णमाला के अनुसार हमें अरेंज करना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, इस पर भी मैंने वीडियो बनाई हुई है, आप वीडियो प्लीज़ देखें, वहाँ पर सारे बेसिक कॉन्सेप्ट मैंने बता रखे हैं। तो सबसे पहले इसका आंसर जो हो जाएगा हो जाएगा ए नंबर आंसर। सबसे पहले आएगा थर्ड नंबर लेटर है ना, ए पहले आ जाएगा, उसके बाद आ जाएगा हमारा ये दूसरे नंबर पर, उसके बाद ये हो जाएगा तीसरे नंबर पर, ये आ जाएगा चौथे नंबर पर। यानी कि डिक्शनरी वर्ड के अकॉर्डिंग, यानी कि अल्फ़ाबेट के अकॉर्डिंग सबसे पहले आएगा हमारा तीसरा नंबर का, उसके बाद दूसरे नंबर का, उसके बाद पहले नंबर का, देन उसके बाद फोर्थ सेकंड नंबर का आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा इसका पहला नंबर आंसर। क्वेश्चन और, और अगला है इलेवन नंबर, यहाँ पर लिखा गया है नाइन सिक्स, यहाँ पर बी, देखिए सबका मतलब लिखा है कि ए का मतलब प्लस है, बी का मतलब डिवाइड है, सी का मतलब मल्टीप्लाई है, डी का मतलब माइनस है। तो बस इस इक्वेशन को फिट कर देना है, जहाँ पर अल्फ़ाबेट लिखे हैं वहाँ पर सिंबल लगा देना है। तो बी का मतलब क्या है, डिवाइड है, तो यहाँ पर डिवाइड हो जाएगा, यहाँ पर बारह हो जाएगा। सी का मतलब मल्टीप्लाई है, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई करेंगे फोर हो जाएगा। ए का मतलब प्लस है, तो यहाँ प्लस कर देंगे एट हो जाएगा। फिर यहाँ डी का मतलब क्या है, डी का मतलब माइनस है, तो यहाँ पर माइनस हो जाएगा थर्टी टू, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा बारह, बारह को डिवाइड करेंगे तो यहाँ बोर्ड मास का रूल लगता है दोस्तों, किसका रूल लगता है, बोर्ड मास का रूल लगता है, ठीक है। तो पहले ब्रैकेट, ब्रैकेट कैसा भी हो, पहले हम ब्रैकेट सॉल्व करते हैं, उसके बाद ऑफ, ऑफ का भी मतलब होता है मल्टीप्लाई, उसके बाद डिवीजन यानी कि भाग, देन उसके बाद फिर मल्टीप्लाई, फिर एडिशन, उसके बाद हम लास्ट में करते हैं सब्सट्रैक्शन यानी कि घटाना।
तो पहले हमें बारह का डिवाइड करना है, तो पहले डिवाइड करते हैं तो बारह बट्टे कितना हो जाएगा छियानवे, फिर मल्टीप्लाई करेंगे चार, तो बारह आठ चौक कितना हो जाएगा बत्तीस, और यहाँ पर आठ हो जाएगा और माइनस यहाँ पर कितना लिखा बत्तीस। तो अब क्या करना है, पहले डिवाइड कर दिया, अब मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ सौ कितना हो जाएगा बत्तीस, और बत्तीस में हमें क्या करना है आठ जोड़ देना है, ठीक है, और माइनस फिर यहाँ पर बत्तीस लिखा है। तो अब क्या करना है, हमें एडिशन करना है, डिवाइड कर लिया, मल्टीप्लाई कर लिया, अब एडिशन करेंगे तो बत्तीस और आठ कितना हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा चालीस, चालीस में से हमें क्या करना है बत्तीस घटा देना है, तो बत्तीस घटाएंगे कितना बचेगा आठ, यानी कि इसका आंसर क्या आ जाएगा हमारा ए नंबर, इसका आंसर हो जाएगा एट हो जाएगा, ठीक है, ए नंबर इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला हमारा नेक्स्ट नंबर है twelve number, three seven two one two nine, यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है। तो ये दोस्तों क्या है, आ, हमारा जो है एनालॉगी का क्वेश्चन है उस उसमें, ठीक है। तो हमें क्या करना है, पहले का दूसरे से कंपैरिजन करना है, जो उसके बाद थर्ड का फोर्थ में अप्लाई कर देंगे। तो तीन और सात को यानी कि तीन गुणे सात करेंगे तो कितना आ जाएगा, देखिए इक्कीस आ जाएगा। तो उसी तरह से हम दो गुणे नौ करेंगे तो कितना आ जाएगा अट्ठारह आ जाएगा। इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर एटीन, यानी कि पहले दोनों नंबरों को आपस में मल्टीप्लाई किया गया है तो अगली संख्या आ रही है। तो तीन और सात का जब मल्टीप्लाई करेंगे तो इक्कीस आ जाएगा। तो उसी तरह से दो और नौ को जब आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो अट्ठारह आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला है हमारा यहाँ पर टू थ्री और यहाँ पर ट्वेंटी नाइन है, सेवेंटी थ्री है। तो देखिए यहाँ पर 23 और 29 में क्या है, यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट बन रहे हैं वो बन रहे हैं प्राइम नंबर का, यानी कि नेक्स्ट प्राइम नंबर है। क्या है यहाँ पर है नेक्स्ट प्राइम नंबर का कॉन्सेप्ट लगा गया है, ठीक है। प्राइम नंबर, प्राइम नंबर का मतलब होता है अभाज्य संख्या। तो यहाँ पर देखिए 29 के बाद अगली प्राइम नंबर क्या आएगी 29, तो 73 के बाद अगली प्राइम नंबर क्या आएगी 79 आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर जो हो जाएगा हो जाएगा डी नंबर, हमारा आंसर 79 हो जाएगा, यानी कि नेक्स्ट प्राइम नंबर यूज़ किया गया है। तो अगली संख्या है, क्वेश्चन अगला है जम्मू कश्मीर नॉर्थ में, तमिलनाडु कहाँ पर है ना। तो जम्मू कश्मीर देखिए कहाँ पर है, नॉर्थ में है, उत्तर दिशा में है। तो तमिलनाडु कहाँ पर हो जाएगी, ये साउथ में, यानी कि दक्षिण दिशा में हो जाएगा। जिसका आंसर जो हो जाएगा वो डी नंबर आंसर हो जाएगा। तो ये जो हमने डाटा बताया है, डायरेक्शन जो बताया हमने, ये अकॉर्डिंग टू इंडियन मैप के अकॉर्डिंग बताया, यानी कि भारतीय नक्शे के हिसाब से हमने बताया है कि दिशाएं बताई हैं, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर कहाँ पर है, नॉर्थ में है, और तमिलनाडु कहाँ पर है, साउथ में है, यानी कि दक्षिण में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन हमारा पंद्रह है, अपराध अतीत से संबंधित है, उसी प्रकार आशा संबंधित है किससे, फ्यूचर से, यानी कि भविष्य से। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा, सी नंबर इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट हमारा देखिए सोलह से उन्नीस तक के डायरेक्शन दिए गए हैं, दिए गए विकल्पों में से विषम को चुनना है। तो यहाँ पर हमें विषम चुनना है, तो इसका आंसर जो होगा दोस्तों हो जाएगा डी नंबर आंसर हो जाएगा पेपर। देखिए पेड़, चूहा, पुरुष, ये सभी के सभी क्या हैं, लिविंग थिंग्स हैं, ठीक है। बाकी ये क्या है, नॉन लिविंग थिंग्स है, इसलिए यहाँ पर डी नंबर आंसर हो जाएगा। लिविंग थिंग्स मतलब सजीव निर्जीव की बात कर रहे हैं, ठीक है। जैसे ये सारे के सारे क्या हैं, पेड़ है, चूहा है, पुरुष है, ये सभी के सभी सजीव हैं, यानी कि लिविंग थिंग्स हैं। लेकिन पेपर जो है वो नॉन लिविंग थिंग्स है, इसलिए आंसर यहाँ पर डी नंबर आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन हमारा पेंसिल, पेन, चित्रांकनी और पेपर। तो यहाँ पर भी दोस्तों आंसर हो जाएगा हमारा डी नंबर आंसर हो जाएगा, ठीक है, डी नंबर आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अगला हमारा एटीन नंबर, जैसे जून, जनवरी, दिसंबर और अगस्त यहाँ दिया हुआ है, तो यहाँ पर आंसर होगा जून हो जाएगा, ठीक है। जून इसलिए होगा क्योंकि जून जो होता है वो तीस दिन का होता है, बाकी सभी के सभी क्या है इकतीस दिन के होते हैं, इसलिए आंसर यहाँ पर हो जाएगा हमारा डी नंबर आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर हमारा नाइनटीन है, जीरा, मिर्च, धनिया और नमक। तो यहाँ पर भी आंसर हमारा हो जाएगा डी नंबर, यानी कि नमक हो जाएगा, ठीक है। बाकी सभी के सभी क्या है मसाले हैं, यानी कि स्पाइसर हैं, तो इसलिए यहाँ पर आंसर हो जाएगा हमारा डी नंबर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है ट्वेंटी नंबर, यहाँ पर लिखा गया है सिक्स पॉइंट फाइव, फिर सेवन पॉइंट फाइव, फिर यहाँ पर दिया है ट्वेल्व पॉइंट सेवन फाइव और यहाँ पर है twenty seven point five zero और यहाँ पर है सेवेंटी वन पॉइंट टू फाइव। तो दोस्तों जब कभी भी किसी भी सीरीज़ में, नंबर सीरीज़ में दशमलव में संख्या आए और बढ़ते हुए क्रम में दिखाई दे, तो वहाँ पर हमेशा जान लीजिएगा कि डेसिमल मल्टीपल सीरीज़ का कॉन्सेप्ट चल रहा होता है, ठीक है। तो डेसिमल यानी कि दशमलव में मल्टीप्लाई हो सकता है। तो पहले हमने सिक्स पॉइंट फाइव को हमने मल्टीप्लाई किससे करना था, हमने मल्टीप्लाई कर दिया एक से और प्लस हमने कर दिया एक, तो आंसर आ जाएगा सेवन पॉइंट फाइव। फिर हमने मल्टीप्लाई करना था किससे, वन पॉइंट फाइव से, हमने क्या किया वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई किया और हमने प्लस कर दिया वन पॉइंट फाइव कर दिया, ठीक है। फिर हमने आगे क्या करना था, मल्टीप्लाई करना था टू से और फिर हमने क्या कर दिया, प्लस हमने टू कर दिया। अगली संख्या पे हमें क्या करना है, टू पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करना है और उसके बाद हमें प्लस कर देना है टू पॉइंट फाइव। तो आगे हमें क्या करना है, अब हमें थ्री से मल्टीप्लाई करना और प्लस हमें थ्री कर देना है। तो जो आंसर बनेगा वो हो जाएगा two two hundred sixteen point seven five, यानी कि बी नंबर आंसर हो जाएगा, दो सौ सोलह दशमलव पचहत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर हमारा ट्वेंटी वन है, यहाँ पर लिखा गया है टेन, यहाँ पर ट्वेंटी एट है, देन यहाँ पर नाइन्टी वन है, थ्री हंड्रेड सेवनटीन, यहाँ पर है एटीन हंड्रेड फिफ्टी फाइव है ना, यानी कि अठारह सौ पचपन, देन यहाँ पर क्वेश्चन मार्क है। तो दस को पहले हमें अट्ठाईस है, तो सबसे पहले दस और अट्ठाईस कैसे आया, पहले हमने मल्टीप्लाई किया किससे, दो से, और प्लस कितना कर दिया, आठ कर दिया। अब अट्ठाईस का हमने मल्टीप्लाई किससे किया, तीन से, और प्लस हमने कितना किया, सात। फिर हमने मल्टीप्लाई किया किससे, फोर से, और प्लस हमने कितना कर दिया, छः। फिर हमने मल्टीप्लाई करना था किससे, फाइव से, और हमने प्लस कितना करना था, पाँच। फिर हमें मल्टीप्लाई करना है किससे, छः से, और हमें प्लस कितना करना है, फोर करना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ग्यारह हज़ार एक सौ चौंतीस, यानी कि हमारा ए नंबर इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया। पहले दो से मल्टीप्लाई किया, प्लस आठ कर दिया, फिर तीन से मल्टीप्लाई किया, सात कर दिया, फिर चार से मल्टीप्लाई किया, छः कर दिया, फिर पाँच से मल्टीप्लाई किया, पाँच कर दिया ऐड, फिर हमने छः से मल्टीप्लाई किया, चार, यानी कि हम एक एक करके गुणा करने के लिए एक एक बढ़ा रहे हैं और जोड़ने के लिए एक एक घटाते जा रहे हैं, ठीक है। तो आंसर हमारा ए नंबर आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन हमारा अगला है seven zero four zero five zero nine zero और टू हंड्रेड, यानी कि पहले सत्तर, चालीस, पचास, नब्बे और दो सौ, ये सीरीज़ है, है ना। तो सत्तर और चालीस में यहाँ पर क्या हुआ है, पहले का बात करें तो हम मल्टीप्लाई किए हमने पॉइंट फाइव से और फिर हमने प्लस कर दिया फाइव, ठीक है। फिर हमने चालीस को चालीस को हमने मल्टीप्लाई किया किससे, एक से, और प्लस हमने कितना कर दिया, दस कर दिया, ठीक है।
उसके बाद हमने मल्टीप्लाई किया किससे, हमने मल्टीप्लाई करना था हमारा 1.5 से और प्लस हमने कितना कर दिया, 15 कर दिया। पहले देखिए 5 जोड़ा, फिर 10 जोड़ दिया, फिर 15 जोड़ दिया। अब हम मल्टीप्लाई करेंगे 2 से, मल्टीप्लाई किया हमने 2 से और जो प्लस करेंगे वो कितना करेंगे, 20 कर देंगे, ठीक है। फिर हमें मल्टीप्लाई करना है किससे, 2.5 से। मल्टीप्लाई किससे करना है हमें, 2.5 से, और हमें प्लस कितना करना है, 25 कर देना है। तो 200 का ढाई गुना कितना हो जाएगा, 500, और उसमें 25 जोड़ देंगे तो 525 हो जाएगा। आंसर हो जाएगा हमारा सी नंबर आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन हमारा अगला है 23 नंबर, 529, 576, 625, 676, 729 दिया। तो देखिए किसी न किसी नंबर की स्क्वायर है, जैसे ये 529, तो 529 जो है ये 23 का स्क्वायर है। किसका स्क्वायर है, 23 का। 576 किसका स्क्वायर है, 24 का स्क्वायर है। 625 किसका स्क्वायर है, 25 का स्क्वायर है। 676 किसका स्क्वायर है, ये जो हमारा है 26 का स्क्वायर है, ठीक है। उसका 729 किसका स्क्वायर है, ये है 27 का स्क्वायर। फिर आगे क्या करना है, 28 का स्क्वायर। 28 का स्क्वायर कितना हो जाएगा हमारा, 28 का स्क्वायर हो जाएगा 784, यानी कि डी नंबर इसका आंसर हो जाएगा 784 हो जाएगा, ठीक है। तो यानी कि 23, 24, 25, 26, 27, 28 ये क्रम से जो है स्क्वायर लिखे गए हैं, ठीक है। अगला संख्या, अगला नंबर क्वेश्चन हमारा कि सूरज ने कहा नेहा मेरे दादी की इकलौती पुत्री की पुत्री है। तो जो नेहा है, ठीक है, देखिए ध्यान दीजिएगा, नेहा जो है, सूरज ने कहा, किससे कहा सूरज ने, सूरज ने नेहा से कहा है कि जो ये नेहा है ये मेरे दादी की, मतलब मेरी दादी मतलब ये सूरज की दादी, सूरज के यानी कि कोई सूरज के कौन कोई होंगे, कौन होंगे, पिता होंगे, और पिता की कौन है, ये माता है, तभी तो सूरज की दादी लगेंगी। अब सूरज जो है, सूरज की दादी लगेंगे ना, तो मेरे यानी कि सूरज के पिता, पिता की ये कौन है, माता है। तो मेरे दादी की इकलौती पुत्री, इनकी दादी की इकलौती पुत्री हैं, तो यानी कि इनकी पिताजी की क्या लगेंगी, बहन लगेंगी, पुत्री की पुत्री है, ठीक है। सूरज के दादी की इकलौती पुत्री की पुत्री कौन है, नेहा है, ठीक है। मतलब इनके पिताजी की ये कौन है, बहन हो जाएंगी, लगेंगे, है ना। तो अब इनके दादी की इकलौती पुत्री है और उनकी पुत्री की ये पुत्री है, मतलब इनके बुआ की ये कौन है, पुत्री, तो मतलब कजिन सिस्टर लगेगी, ठीक है। तो हम सिस्टर नहीं कह सकते, तो इसलिए हम आंसर यहाँ पर हम कजिन लगा देंगे, कजिन बोल सकते हैं। तो इसलिए हमारा आंसर जो होना चाहिए वो सी होगा, ठीक है। हम सिस्टर तो नहीं लगा सकते क्योंकि सिस्टर का मतलब होता है कि भाई बहन, यानी कि जो कजिन की बात ना हो रही है, तो चूंकि कजिन आंसर दिया तो हम कजिन ही लगाएंगे, तो यहाँ पर हम कजिन लगा सकते हैं, ठीक है। कजिन में आ सकता, तो हम यहाँ डेफिनेट नहीं कर सकते ना कि सिस्टर होगा, तो इसलिए हमारा आंसर जो होगा वो सी नंबर आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला है कि एक निश्चित कोड भाषा में पी डबल ओ आर है ना, उसको हम लिखते हैं three two three zero three zero three six. तो उसी तरह से हम ग्रीन को कैसे लिखेंगे, तो देखिए जो पुअर हमने लिखा है, पी डबल ओ आर हमने लिखा है, तो पी की जो वैल्यू होती है वो होती है सोलह, और सोलह का डबल करेंगे तो आ जाएगा कितना, बत्तीस हो जाएगा। ओ की जो वैल्यू होती है वो होती है पंद्रह, तो पंद्रह का डबल करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। फिर पंद्रह का डबल किया तीस हो गया। अट्ठारह, आर जो होती है वो अट्ठारह नंबर पर, तो अठारह का डबल कितना हो जाता है, छत्तीस। इसका मतलब यहाँ पर भी हो जाएगा। जी होता है सात नंबर पर, सात का डबल करेंगे चौदह। आर होता है अट्ठारह नंबर पर, अट्ठारह का डबल करेंगे छत्तीस हो जाएगा। ई होता है पाँच नंबर पर, तो पाँच का डबल हो जाएगा दस, और यहाँ फिर दस हो जाएगा। एन जो होता है वो चौदह नंबर पर, चौदह का डबल करेंगे तो अट्ठाईस हो जाएगा। इसलिए आंसर हो जाएगा हमारा बी नंबर, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो बस ये पच्चीस क्वेश्चन थे आज के हमारे जी रीजनिंग में। तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अगर कोई क्वेरी होती है, कोई प्रॉब्लम आती है, अगर आपको पीडीएफ नहीं मिल पा रही है तो आप प्लीज़ जो है टेलीग्राम चैनल पर जाएं, वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड करें। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। या चैनल पर आप नए हैं या चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे जब भी मैं कोई नई वीडियो बनाता हूँ। और अगर किसी प्रकार की क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में और, और भी इस तरह के मैं टेस्ट पेपर बनाऊँगा। तो तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।